नमस्कार स्टूडेंट्स, कक्षा 11 की अनिवार्य हिंदी विषय का अर्धवार्षिक परीक्षा का मॉडल प्रश्न पत्र मैं आपके लिए लेकर के हाजिर हुआ हूँ। 2023 की अर्धवार्षिक परीक्षा के अंदर यही मॉडल पेपर आपके परीक्षा में छपने वाला है। तो उससे पहले इस मॉडल प्रश्न पत्र को अच्छे से समझ लीजिए कि इसके अंदर किस तरह से अपने को सवाल अटेंड करके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर प्राप्त कर सकते हैं। अभी तक यदि आपने Anil classes चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करके घंटी वाला निशान यानी बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें। तो यहाँ पर देखिए, अनिवार्य हिंदी विषय कक्षा 11 का ये पेपर है, जिसमें आपको सवा तीन घंटे का समय मिलेगा। परीक्षा आपकी है वो 11 दिसंबर से शुरू हो रही है। तो बिल्कुल आप सभी भले ही किसी भी ज़िले के हैं, राजस्थान या अन्य राज्य में भी है, तो आपके ऐसा ही पेपर वो आने वाला है। चलिए यहाँ पर आपको क्या करना है, पूर्णांक आपके सत्तर नंबर का रहेगा। खंड अ, सबसे पहले सात नंबर का खंड अ भाग आएगा। इसमें सात सवाल एक एक नंबर के आपके आने वाले हैं, जिसमें देखिए अपठित गद्यांश यहाँ पर आपको दिया होगा, इसको आपको पढ़ना है और पढ़ करके इस तरह के सवाल आएंगे, उसका आंसर देना है। जैसे यहाँ पर सवाल आप देख रहे हैं, ईर्ष्यालु व्यक्ति किस आदत के कारण दुख उठाता है, तो इसका सही उत्तर आपके है दूसरों की वस्तुओं को देखकर। इस जो आप पैराग्राफ पढ़ेंगे इसी के अंदर इसके उत्तर है, अपनी तुलना दूसरों के साथ कौन करता है, तो ईर्ष्यालु मनुष्य होता है वो करता है। तीसरा है, ईर्ष्यालु अपनी पास की वस्तुओं से आनंद नहीं ले पाता, क्योंकि क्यों नहीं ले पाता, क्योंकि उसकी लालसा और अधिक पाने की होती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त करना चाहता है, इसलिए अपने पास जो वस्तु है उसका आनंद नहीं ले पाता है। अपने अभावों के बारे में निरंतर ईर्ष्यालु व्यक्ति क्या करता है भाई, दूसरों के विनाश में लग जाता है। अपने खुद के दुख होते हैं उसको नहीं समझता और दूसरों का विनाश करने लग जाता है। अपने अभाव पर दिन रात सोचते सोचते वो किसकी प्रक्रिया को भूल विनाश में लग जाता है, उन्नति की प्रक्रिया को भूल जाता है, यानी वो आगे प्रयास करना बंद कर देता है और दूसरे को मिटाने के चक्कर में खुद भी विनाश में लग जाता है। अगला है देखिए, ईर्ष्यालु शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है वो आपको बताना है। यहाँ पर ईर्ष्यालु शब्द के अंदर कौन सा प्रत्यय है वो आपको बताना है, ठीक है। तो प्रत्यय होता है वो आपको पता है पीछे की तरफ, तो यहाँ पर इसके अंदर आलू प्रत्यय हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, आलू प्रत्यय हो जाएगा, ईर्ष्या प्लस आलू। उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक दीजिए, तो ये जो गद्यांश था ऊपर आया हुआ इसका आपको शीर्षक देना है कि इसका शीर्षक क्या हो सकता है, तो इसका शीर्षक होगा ईर्ष्यालु मनुष्य, ठीक है। तो इस तरह से आपको लिखना है। अब देखिए दूसरा और सात नंबर का सवाल यहाँ पर आपके आएगा, निम्नलिखित अपठित पद्यांश को पढ़कर, पहले गद्यांश था पद्यांश आएगा, इसको आपको पढ़ना है, इसमें से जो उत्तर है वो आपको देने हैं। यहाँ पर इसको आप पढ़ लेंगे, मिट्टी में सोना उपजाओ, अंबर बने सुखों की चादर, धरती बने बिसोना, इस तरह का आपके पैराग्राफ आएगा। इसको आप आराम से रोक करके देख लीजिएगा और स्क्रीनशॉट लेकर के या रोक करके आप पढ़ सकते हैं। इसमें से सवाल पूछा है, अंबर किसकी चादर बने, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा सुखों की चादर बने। ये मिट्टी किसकी जननी है, तो ये जगत की जननी है।
कवि किसके बीज बोना चाहता है? तो कवि प्रेम के बीज बोना चाहता है। कवि किस प्रकार के साधक बनने के लिए आह्वान कर रहा है? तो कर्म योग, ऐसा साधक बनने के लिए प्रयास कर रहा है। यहाँ पर कर्म योग हो जाएगा। श्याम सलोना क्या पीकर मुस्कुराता है? तो यहाँ पर दूध और दही आपका सही आंसर है। अंबर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो अंबर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है वो आपको इसमें से ढूंढ करके लिखना है। तो अंबर का मतलब क्या हो जाएगा? आकाश हो जाएगा, ठीक है ना। उपयुक्त पद्यांश का उसी शीर्षक आपको देना है। इस पद्यांश को आपको पढ़ना है और इसका जो शीर्षक है वो आपको लिखना है। इसको पूरा पढ़ेंगे तो आपको शीर्षक पता लग जाएगा। अब यहाँ पर ये तो हो गया खंड अ। अब यहाँ पर खंड ब आएगा जिसके अंदर आपको आंसर देने हैं। खंड ब के अंदर आप देखिए निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है। यहाँ पर आपको दो पद्यांश दिए होंगे, एक तो यहाँ पर ये पद्यांश आया हुआ, एक इधर आया हुआ अथवा में, दोनों आपको पढ़ने और प्रसंग और व्याख्या दोनों ही लिखने हैं। तीन नंबर का आपको सवाल है वो मिल जाएगा, आपको तीन नंबर मिलने वाले हैं। इसको आप इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Anil classes, जिसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहां जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, वहां ग्रुप अपना जुड़ सकते हैं ग्रुप में और वहां से आपको ये पेपर भी इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। अगला है देखिए यहाँ पर निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी। ऊपर जैसे तीन नंबर का पद्यांश आया था वैसे यहाँ तीन नंबर का गद्यांश भी आएगा और यहाँ पर आपको इस गद्यांश को पढ़ने के बाद इसका प्रसंग कि कौन से पार्ट में से लिया गया है और ये किसके बारे में उसकी व्याख्या अथवा में भी आता है, दोनों में से कोई भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए अगला सवाल है निम्नलिखित प्रश्नों में रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी। यहाँ पर आपको खाली जगह भरनी है। ये छह नंबर के आपके सवाल आएंगे, एक एक नंबर के छह सवाल है, छह नंबर के आएंगे। गलता लोहा खाली जगह द्वारा रचित कहानी किसके द्वारा, शेखर जोशी या मनु भंडारी, वो लिखना है। मियां नसीरुद्दीन शब्द चित्र यहाँ पर कौन से में से लिया गया है, वो पथेर पांचोली फिल्म की शूटिंग का काम कितने साल चला, ढाई साल या डेढ़ साल आपकी किताब में आया हुआ, बिल्कुल आप वहां से ढूंढ करके लिख सकते हैं। मीरा के गुरु का नाम क्या था, रैदास था कि रामानंद था, वो यहाँ पर आपको लिखना है। वे आंखें पतजी के खाली जगह प्रगतिशील या पूंजीवाद दौर की कविता वो लिखना है। एक कंठ विस्पाई गीति नाट्य किसके द्वारा रचित है वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो इस तरह से आपके ये छह आएंगे जो खाली जगह के सवाल आएंगे। अगला है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक पंक्ति में दीजिए। एक एक नंबर के यहाँ पर छह सवाल है। अप्पू के साथ ढाई साल नामक संस्करण में किस फिल्म की घटनाओं का वर्णन किया गया? बंग विभाजन की योजना किसने बनाई थी? स्पीति के बौद्ध विहारों को किसने लूटा था? सुमित्रानंदन पंत ने वे आंखों को संदेश किसे बताया है? ये सभी मोस्ट मोस्ट सवाल है जो आपके परीक्षा में आ सकते हैं, इसको आपको रट लेना है। पथिक कविता किस काव्य संकलित है? मीरा की भक्ति किस प्रकार की मानी जाती है? इसके बाद अब आपके सवाल आएंगे वो दो दो नंबर के हैं। यहाँ देखिए धनराम को मोहन के किस व्यवहार पर आश्चर्य होता है और क्यों, ये दो नंबर का सवाल आपके आएगा। नमक का दारोगा कहानी का मूल प्रतिपाद्य अपने शब्दों में लिखना है, दो नंबर का सवाल आपका आएगा। कृष्णा सोबती अथवा सुमित्रानंद पंत में से किन्हीं एक का साहित्यिक परिचय देना है, दो नंबर का आएगा। या अथवा मैं सुमित्रानंद पंत का लिखो, भले ही कृष्णा सोबती का लिखो, किसी भी एक का, तो दोनों का याद कर लीजिए, एक आपको परीक्षा में मिल जाएगा। मियां नसीरुद्दीन के चरित्र की विशेषता या अथवा में ये सवाल संदेश ग्रहण करने वाला चार नंबर का है, आप दोनों में से कोई भी एक है वो अच्छे से कर सकते हैं। अब आगे आ जाएगा खंड स। तो खंड स के अंदर देखिए यहाँ पर एक सवाल है जिसके अंदर चार सवाल दिए गए वो करने एक एक नंबर के हैं। लय कितने प्रकार की होती है लिखना है एक नंबर का। रेगिस्तान में वर्षा को मापने के लिए किस शब्द का उपयोग होता है, ये भी एक नंबर का। लेखिका बेबी हालदार को अपनी माँ की याद क्यों आई, ये भी एक नंबर का। लता मंगेशकर किसकी पुत्री थी, ये सभी चारों सवाल एक एक नंबर के हैं, इनको आपको याद कर लेना है। अगला है किराए के मकान में रहते हुए बेबी हालदार चिंतित क्यों थी, दो नंबर का सवाल आपके आएगा। राजस्थान में कुई किसे कहते हैं, इतनी गहराई और व्यास तथा सामान्य कुई की गहराई और व्यास में कितना अंतर है, दो नंबर का आपके सवाल आएगा। चित्र पर संगीत ने लोगों के कान बिगाड़ दिए, अक्सर यह आरोप लगाया जाता रहा है। इस संदर्भ में कुमार गंधर्व की राय और अपनी राय या अथवा में यह भी आया राजस्थान में मिलने वाले पानी के तीनों रूपों में अंतर, चार नंबर का सवाल है, दोनों में से कोई भी एक चौदह आपको करना है। पंद्रह यहाँ पर विद्यालय में आयोजित खेलकूद प्रतियोगिता पर एक प्रतिवेदन तैयार करना है, ये दो नंबर का सवाल आपके आएगा। टीवी के बढ़ते प्रभाव उसकी फैलती अपसंस्कृति पर एक फीचर तैयार करने का सवाल दो नंबर का आपके आएगा। जिलाधीश जालोर की ओर से स्वास्थ्य सचिव राजस्थान सरकार जयपुर की निर्धारित पूर्व रूप में या जालोर की जगह अन्य जिले का नाम भी आ सकता है, तो आपके ये पाँच नंबर का सवाल आएगा जिसको प्रतिरूप आपको तैयार करना है। और निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, यहाँ पर आपके सात नंबर का निबंध आने वाला है। निबंध है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या कोरोना वायरस इक्कीसवीं सदी की महामारी, स्वच्छ भारत या स्वच्छ स्वस्थ भारत, विद्यार्थी जीवन में इंटरनेट, ये सभी मोस्ट है। चारों ही आप अच्छे से याद कर लें कि इसकी प्रस्तावना हम कैसे लिखेंगे और अन्य चीज़ें कैसे लिखेंगे। सात नंबर का बहुत ही मोस्ट आपके ये आने वाला है। तो इस तरह से ये बहुत ही बढ़िया कक्षा ग्यारह का अनिवार्य विषय हिंदी का पेपर है वो आपके आएगा। अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। Anil classes चैनल पर आपको अन्य सभी सब्जेक्ट के मॉडल पेपर परीक्षा से पहले मैं लेकर के आऊँगा, जिसको पढ़ करके आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर प्राप्त कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इस पेपर को प्राप्त करने के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दें।